हलो दोस्तो नमस्कार आज हम हम हमचर प्रदेश के बारे में जानेंगे जिसमें हम हम हमचर प्रदेश के इत्यास के बारे में गहन चर्चा करेंगे दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा यूटीब चेनल जेनल स्टेडी प्रेपरेशन सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सबस्क्राइब कर दीजिए ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हिमचा परदेश उत्तर पश्चिमी भारत में स्थीत एक राजियो है जो की 56,019 किलो मिटर से अधिक ख्षेतर में फैला हुआ है तथा इसकी सिमाओ का विस्तार उत्तर में लदाक और जम्मु कश्मीर से होते हुए पश्ची में पंजाब, दक्षिन पश्ची में हर्याना एवं दक्षिन में उत्राखंड तता उत्तर परदेश तक है इस राजियों के पूरुम में तिब्बत और्टनमस रिजन ओफ चाइना है हिमचर प्रदेश को बरफिले पाड़ों का प्रांथ भी कहा जाता है और यहो विश्व भर में देव भूमी के नाम से भी विख्यात है इस क्षेतर में आरेयों का प्रभाव रिगवेज से भी पुलाना है आंगल अगोर्खा युद के बाद यहो प्रेटिश अपनी वेशिक सरकार के अधिन चला गया सन 1857 तक यहो महराजा रंजित सिंग के शासन के अधिन पंजाब राजियों जो की पंजाब हिल्स के सिब्बा राजियों को छोड़ कर काहिसा रहा सन 1956 में इसे केंदर शासित प्रदेश बनाया गया यदि हम प्रतिव्यक्ति आय की बात करें तो यहो राजियों भारत में पंदर्वेस्थान पर है यहां पर बारामासी नदियों के स्त्रोथ होने के कारण यहो राजियों अन्यों राजियों को पन बिजली बेज़ता है जिन में प्रमुख है दिल्ली पंजाब और राजियों जैसे राजियों की अर्थवेस्था तीन प्रमुख बिंदों पर निर्बर करती है जिसमें की परियाटन, क्रिशी और पन बिजली आती है हिंदू राजियों की जनसक्याखा 95 प्रतिशत है और प्रमुख समुदायों में राजपूत, ब्रामन, चौधरी, गदी, कनेट, राठी और कोली शामिल है Transparency International के 2005 के सर्विक्षन के अनुसार हिमचर प्रदेश देश में केरल के बाद दूसरा सबसे कम रष्ट राजियों है हिमचर प्रदेश का इतियास उतना ही पुराना है जितना की मानम अस्तितों का अपना इतियास है इस बात की सत्यता के प्रवाण हिमचर प्रदेश के विभिन भागों में हुई कुदाई से प्राप्त समागरी से मिलते है प्राचिन काल में इस प्रदेश के आदी निवासी, दास, दस्यू और निशाद के नाम से जाने जाते थे महमुद गजनवी ने ग्यारिश तावदी की शुरुआत में कांगरा पर विजय प्राफ्त की तैमुर और सिकंदर लोधी ने भी राजों के निचले पहाड़ी क्षेतरों से होते हुए कई किलों पर कवजा कर लिया और कई लड़ाया लड़ी गोर का समराजों ने कई राजों को जीत लिया और 1768 इस्वी में नेपाल में सतादीन होगे इसके बाद उन्होंने अपनी सैने और शक्ती को मजबूत किया और अपने क्षेतर का विस्तार भी करते रहे धीरे धीरे नेपाल की समराजियों ने सिर्मौर और शिम्ला पर कवजा कर लिया अमर्थापा के नेतितों में नेपाली सेना ने कांगडा की गेराबंदी की उन्सुच ताबदी में रंजी सिंग ने इस खशेतर के अनेक वागों को अपने राजियों में मिला लिया जब अंग्रेज यहां आए तो उन्होंने गोर्खा लोगों को प्राजित करके कुछ राजाओ की रियास्तों को अपने समराजियों में मिला लगा हालंकि नेपाली सेना 1809 इस्वी में महराजा रंजित सिंग के अधीन आने वाले कांग्रा की लेपर कवजा नहीं कर सकी हार के बाद वे राजियों के दक्षिन की और बढ़ गए 1857 के विद्रोहों या संतंतरता के पहले भारतिय युद में अंग्रेजों के खिलाब कई शिकायतों के कारण पहाडी राजों के लोग राज लैतिक रूप से उतने सक्रियों नहीं थे जितने की देश के अन्यों हिंसों में थे 1858 को रानी विक्टोरिया की गोशना के बाद ब्रेटिश क्राउन के अधीन आगे चंबा, मंडी और बिलासपूर राज्यों सहीद कई अन्यों राज्यों इस दोरान ब्रेटिश शासक के वफादार बने रहे और उन्होंने ब्रेटिश युद के प्रयासों में योगदान इन में कांग्रा, जस्वान, दतारपूर, गुले, राजगर, नूरपूर, चंबा, सुकेट, मंडी और बिलासपूर जैसे राज्यों शामिल थे उनुस्वी स्थापदी में रंजिल सिंग ने इसक शेतर के अनेक भागों को अपने राज़ों में मिला लिया, जब अंग्रेज यहां आए तो उन्होंने गोर्खा लोगों को पराजित करके कुछ राजाओ की रियास्तों को अपने समराज़ों में मिला लिया शिम्ला हिल स्टेर्स की स्थापना 1945 इसवी तक प्रदेश में प्रजा मंडलो का गठन हो चुका था और 1940 इसवी में सभी प्रजा मंडलो को HHSRC में शामिल कर लिया गया तथा मुख्याल मंडी में स्थापित किया गया मंडी के स्वामी पुर्णा नंद को अध्यक्ष पदमदेब को सचिव तथा शिव नंद रमोल को स्युक्त सचिव निक्त किया HHSRC के नहन में 1940 इसवी में चुनाव हुए जिसमें याश्वन सिंग परमार को अध्यक्ष चुना गया जन्वरी 1947 इसवी में राजा दुर्गा चंद बगाट की अध्यक्षता में शिमला हिल्स स्टेर्स यूनियन की स्थापना की गई जन्वरी 1948 इसवी में इसका समेलन सोलन में हुए हिमचल के निर्मान की गोशना इस समेलन में की गई दो मार्च 1948 को शिमला हिल्स स्टेर्ट के राजाओं का समेलन दिली में हुए राजाओं की अगवाई मंडी के राजा जुगेंदर सेन कर रहे थे इन राजाओं ने हिमचल प्रदेश में शामिल होने के लिए आठ मार्च 1948 को एक समझोते पर हस्ताक्चर किये 15 अप्रेल 1948 इसवी को हिमचल प्रदेश राज्यों का निर्मान किया गया और उस समय प्रदेश भर को चार जिलों में बांटा गया और पंजाब हिल्स स्टेर्स को पटियाला और पुर्पंजाब राज्यों का नाम दिया गया 1948 इस्वी में सोलन की नालागट रियासित को शामिल किया गया अप्रेल 1948 इस्वी में इसक शेत्र की 27,000 वर्ग किलोमेटर में फैली लगवक्ती इस रियासितों को मिला कर इस राजो को केंदर शासित प्रदेश बनाया गया 1948 इस्वी में राजो का उनर गठन किया गया और कोटखाई को उपतैसिल का दर्जा देकर खनेटी, दरकोटी, कुमार सेंद उपतैसिल की कुछ क्षेत्र तथा बलसन के कुछ क्षेत्र कोटखाई में शामिल किये गये कोटगड़ और कुमारसन उप तैसिल में मिलाया गया उत्तर परदेश के नहदे दो गाओं संसोग और बरटार को जूबल तैसिल में शामिल किया गया पंजाब के नालागड से 7 गाओं लेकर 16 तैसिल में रिये 1954 इस्वी में कहलूर रियास्त को प्रदेश में शामिल करके इसे बिलासपूर का नाम दिया गया 1960 में छटे जिले के रूप में किनौर का निर्मान किया गया और वर्ष 1966 में पंजाब का पुनर गठन किया गया तथा पंजाब वो हर्याना दो राजियों बना दिये गए संजॉली, भराडी, कसुंटी तथा नालागड़ आदी जो पहले पंजाब में थे पुना हिमाचा प्रदेश में शामिल कर दिये गए सन 1966 में पंजाब के पाड़ी क्षेत्रों को मिला कर इसका पुनर गठन किया गया तो इसका क्षेत्र पल बढ़कर 55,670 वर्ग किलो मिटर हो गया हिमाचा प्रदेश को पुनराजियों का दरजा 25 जनवर 1970 को मिला एक नुमबर को कांगडा जिले के तीन जिले यानि की कांगडा उन्ना तता हमीरपूर बनाएं गए महसु जिला के एक शित्रों में से सोलन बनाया है तो दोस्तो ये था हिमाचा प्रदेश का इधियास जिसको हमने आज की इस वीडियो में समझा दोस्तो हमारे साथ बने रहे अगली जो वीडियो आई की वो हिमाचा प्रदेश के जोग्राफी यानि की उसका भुगोल उसकी नदिया उसके कल्चर यानि की संस्कृती के उपर होगी तो दोस्तो हमारे इस वीडियो को जदा से जदा शेयर करें सबस्क्राइब करें लाइक करें और यूट्यूब जैनल को आप सबस्क्राइब करें थैंक यू तो वाच दिस वीडियो थैंक्स